Hello students, welcome back to my channel. Today's topic is abnormalities in pregnancy, that is pre-eclampsia, very important for all nursing exams. तो pre-eclampsia को जनरल टर्म्स में हम लोग ऐसे समझ सकते हैं कि ये एक मल्टीपल सिस्टम डिसऑर्डर है जिसका कि इटियोलॉजी है वो अननोन है, मतलब इसका कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है। इसमें ये कैरेक्टराइज्ड होता है मेनली डेवलपमेंट ऑफ हाइपरटेंशन, ठीक है, मतलब कि हाई बीपी जो कि 140 बाय 90 एम एम एच जी से इंक्रीज कर जाती है। साथ में प्रोटीन्यूरिया मीन्स यूरिन में प्रोटीन का अमाउंट आ जाता है, और ये जनरली ट्वेंटी वीक्स ऑफ जेस्टेशन में ये क्या डिजीज़ डेवलप होती है। और जो कि वो मतलब पहले से कोई वुमेन है, वो पहले से जिनको हाइपरटेंशन नहीं है, पहले से प्रोटीन्यूरिक वुमेन नहीं है, तो उन वुमेन में ये मतलब कि प्रेगनेंसी के के ट्वेंटी वीक के बाद में ये डेवलप होती है। तो इन जनरल टर्म्स हम इसे समझ सकते हैं कि वो डिसऑर्डर जिसमें कि जो बीपी है वो इंक्रीज़ कर जाती है, हाई बीपी हो जाता है 140 बाय 90 एम एम एच जी से ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाती है, विथ प्रोटीन्यूरिया मीन्स यूरिन में क्या होता है, प्रोटीन का अमाउंट आ जाता है। साथ में इसमें एक और सिम्टम्स जैसे कि इडिमा भी देखने को मिलता है जो कि मेनली पैर में होता है, ठीक है। तो इसे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट्स, तो आप लोग वीडियो को कंटिन्यू करें लास्ट तक, ठीक है। तो देखेंगे इसमें प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन क्या होता है। तो प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन नाम से इसका पता चल रहा है, जो प्रेगनेंसी के कारण बीपी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है, हाइपरटेंशन हो जाता है, उसी को हम लोग कहते हैं प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन, ठीक है। तो इसमें हम लोग देख सकते हैं कि क्या है, hypertension that develops as a direct result of a gravid state, मतलब कि प्रेगनेंसी के समय जो हाइपरटेंशन डेवलप हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें एक और टॉपिक क्या है, जेस्टेशनल हाइपरटेंशन। इसमें दो टर्म आता है, एक है आपका pre-eclampsia और इक्लेम्सिया, ठीक है, pre-eclampsia और इक्लेम्सिया। तो pre-eclampsia आज हम लोग देखेंगे, ठीक है, और इक्लेम्सिया। तो pre-eclampsia ये कंडीशन में बताएं कि थ्री symptoms होती है मेनली, क्या क्या होता है, इंक्रीज बीपी या बोल सकते हैं हाई बीपी, ठीक है, प्रोटीन्यूरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो बार बार पूछता है एग्जाम में, ठीक है, प्रोटीन्यूरिया और एक इडीमा, ठीक है, ये है। लेकिन इक्लैम्सिया, इक्लैम्सिया केस में ये तीन symptoms तो रहेंगे ही, साथ में एक और सिम्टम्स सीजर्स डेवलप हो जाता है, ठीक है, सीजर्स भी आना साथ में स्टार्ट हो जाता है प्रेग्नेंट लेडी को, ठीक है। तो ये चारों अगर symptoms रहेगा तो उसे हम लोग क्या कहेंगे, इक्लैम्सिया, ठीक है। pre-eclampsia में थ्री symptoms दिखाई देंगे, high BP, proteinuria and oedema.
ठीक है। ये तो इक्लेम्सिया और pre-eclampsia को हम लोग ऐसे डिफाइन कर सकते हैं या हम लोग ऐसे समझ सकते हैं कि इसमें इक्लेम्सिया में एक जो symptoms होता है वो कम होता है, ठीक है, pre-eclampsia के कंडीशन से। तो अब इसका देखेंगे डायग्नोसिस हम लोग कैसे कर पाते हैं। तो जो भी इसका symptoms है जैसे कि हाइपरटेंशन, प्रोटीन और एडिमा, तो अगर ये symptoms डेवलप हो रही है प्रेगनेंसी के दौरान तो हम लोग पता कर सकते हैं कि वो क्या है, किसका symptoms है, pre-eclampsia का symptoms है, ठीक है। रिस्क फैक्टर्स, तो रिस्क फैक्टर्स में क्या क्या हो सकते हैं, कौन कौन रिस्क में आ सकते हैं। तो पहला जो है वो प्राइमरी ग्रेविडा। तो प्राइमरी ग्रेविडा मीन्स क्या होता है, जो फर्स्ट बेबी, जो फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है, ठीक है, फर्स्ट प्रेगनेंसी को हम प्राइमरी ग्रेविडा कहते हैं, जो पहली बार कंसीव होता है, ठीक है, फर्स्ट बेबी। फैमिली हिस्ट्री, अगर किसी को फैमिली हिस्ट्री है मतलब कि हेरिडेटरी ये हो सकता है, ठीक है, हेरिडेटरी भी आ सकता है किसी को अगर फैमिली में हो तो। प्लासेंटल एबनॉर्मलिटीज़, तो प्लासेंटल एबनॉर्मलिटीज़ का एग्जांपल हो सकता है प्लासेंटा प्रीविया हो सकता है, प्लासेंटल एच मोल भी हो सकता है, हाइडेटिफॉर्म मोल हो सकता है, प्लासेंटा सर्कमवेलेट प्लासेंटा हो सकता है, प्लासेंटा प्लासेंटा सेकेंटूरिएटा भी हो सकता है। मतलब एबनॉर्मलिटीज़ किसी भी प्लासेंटा में हो तो ये डिजीज़ को डेवलप कर सकता है। नेक्स्ट है इसका ओबेसिटी, जो कि बहुत ही कॉमन हम हर डिजीज़ के लिए क्या होता है, रिस्क फैक्टर होता है। प्री एग्जिस्टिंग वैस्कुलर डिजीज़, तो जितने भी कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ हो गए हैं, ठीक है, कोई भी हार्ट प्रॉब्लम्स जो मेनली कार्डियक प्रॉब्लम अगर पहले से किसी को हो तो वो भी ये डिजीज़ को ज़्यादा मतलब कि रिस्क बढ़ा देते हैं, ठीक है। फिर है new paternity with intervals longer than fifteen years, means एक बेबी के बाद में जो दूसरा बेबी का इंटरवल अगर फिफ्टीन ईयर्स से ज़्यादा हो जाए, ठीक है, तो वैस तो बाद में क्या होता है, pre-eclampsia का जो होने का चांस है वो ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। क्लिनिकल टाइप्स, तो इसका मेनली टू टाइप्स है, ठीक है, माइल्ड pre-eclampsia, ठीक है, एंड सीवियर pre-eclampsia. तो हम लोग एक एक करके इसका देखेंगे कि माइल्ड और सीवियर में क्या होता है, ठीक है। तो माइल्ड pre-eclampsia में डायस्टोलिक जो बीपी होता है, बीपी सिस्टोलिक और डायस्टोलिक आप लोग जानते होंगे वन ट्वेंटी बाई एटी, ठीक है, तो वन ट्वेंटी होता है सिस्टोलिक, फिर जो नीचे वाला होता है वो डायस्टोलिक होता है। तो अगर डायस्टोलिक जो बीपी है वो इसमें क्या होगा, नाइनटीन एम एम एच जी से वो हाई होगा, ठीक है, एबव होगा nineteen ninety M M H G से एबव होगा, लेकिन क्या one ten M M H G से कम होगा, ठीक है। तो ये जो one ninety M M H G से अगर कम डायस्टोलिक होता है तो हमें क्या लो बीपी हमेशा ये इंडिकेट करता है। तो इसमें भी आपको मतलब कि ये दोनों के बीच में ही होगा, ठीक है, लेस देन वन टेन से ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है, लेकिन नाइन्टी एम एम एच से ज़्यादा होगा। और सिस्टोलिक बीपी जो है वो आपका जो अर्ली प्रेगनेंसी में जो रीडिंग आई थी, ठीक है, अर्ली प्रेगनेंसी में जो रीडिंग आई थी, मान लीजिए वन ट्वेंटी रीडिंग आई थी, तो उससे वो थर्टी एम एम एच जी ज़्यादा होगा, मतलब कि वन फिफ्टी हम एग्जांपल में बता दे रहे हैं कि अगर वन ट्वेंटी अर्ली प्रेगनेंसी में था तो वो थर्टी एम एम एच जी और ज़्यादा इंक्रीज रहेगा, ठीक है, इसमें।
माइल्ड में। तो मान लीजिए 150 और इसका हो गया कि 110 तक, मतलब 90 तक है, 90 से कम नहीं होगा, ठीक है, डायस्टोलिक। और सिस्टोलिक 130 एम एम एच जी हमेशा हाई रहेगा, ठीक है। तो नेक्स्ट इसमें है कि मीन आर्टेरियल प्रेशर, ठीक है, इसको मीन आर्टेरियल प्रेशर जो है वो हमेशा 105 M H, M M H G से क्या होगा, एक्सीड रहेगा, मतलब इंक्रीज रहेगा, ठीक है। तो इसमें एक है मीन आर्टेरियल प्रेशर हम लोग कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो मीन आर्टेरियल प्रेशर जो होता है diastolic pressure plus pulse pressure by three होता है, ठीक है। तो डी पी डायस्टोलिक प्रेशर को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। पीपी है जो पल्स प्रेशर, पल्स प्रेशर होता है सिस्टोलिक माइनस डायस्टोलिक प्रेशर, ठीक है। तो ये आप लोग इसको निकाल कर देखिएगा, ठीक है, कि मीन आर्टेरियल प्रेशर जो है वो कम से कम इसमें 105 से तो एबव ही रहना चाहिए, ठीक है। फिर हम लोग देखेंगे सीवियर केस में, सीवियर प्री एक्लेम्पसिया में क्या होता है। इसमें सिस्टोलिक जो बीपी होती है वो मोर देन 160 एम एम एच जी, ठीक है। इसमें जो सिस्टोलिक होगी हमेशा 160 एम एम एच जी से ज़्यादा होगी, ठीक है। और जो डायस्टोलिक होगी वह वो 110 एम एम एच जी से ज़्यादा होगी। तो माइल्ड में हम लोग देखे थे कि 110 से नीचे ही रहेगी, कम रहेगी, लेकिन इसमें 110 से हाई रहेगी डायस्टोलिक भी, ठीक है। तो ये सीवियर केस हो गया। इसमें प्रोटीन्यूरिया जो है वो ग्रेटर देन कितना हो गया, 5 ग्राम्स पर 24 आवर्स, ठीक है। मतलब कि you, urea में कितना प्रोटीन का अमाउंट होगा वो 5 ग्राम्स हो सकता है, ठीक है। 24 आवर्स में टोटल आ सकता है इतना। ओलिगूरिया मीन्स क्या होता है, मीन्स डिक्रीज यूरिन आउटपुट, ठीक है। ये होगा आपका forty four hundred M L पर ट्वेंटी आवर्स से ये क्या होगा, लेस होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है इसमें प्लेटलेट काउंट्स जो नॉर्मली होता है वन पॉइंट फाइव से फोर लैक्स पर एम एम क्यू नॉर्मल होता है, तो इसमें ये वन लैक्स से आपका ये क्या होगा, कम होगा, ठीक है। एक है आपका हेल्प सिंड्रोम भी इसमें हो सकता है पेशेंट को, जिसका कि आपका फुल फॉर्म मैंने दे दिया है। एच से हीमोलिसिस होता है, ई एल से elevated liver enzymes and L P से लो प्लेटलेट्स काउंट। तो हेल्प सिंड्रोम जो है, हेल्प का जो भी मतलब haemolysis, elevated liver enzymes, low platelet counts, ये सब इस मतलब कि सीवियर केस में देखने को मिल सकता है पेशेंट में, ठीक है। और नेक्स्ट जो है वो है सेरिब्रल विजुअल डिस्टर्बेंस। तो बीपी अगर हाई होगी तो एक मतलब कॉम्प्लिकेशन में इसका हो सकता है कि विजुअल मतलब कि डिस्टर्बेंस हो सकता है, ठीक है, उसको दिखाई ना दे, ठीक है, सेरिब्रल डिस्टर्बेंस हो सकता है। और एक है आई यू जी आर, इसका मतलब होता है इंट्रा यूटेराइन ग्रोथ रिस्ट्रिक्शन, ठीक है, मतलब कि जितना जेस्टेशन के अकॉर्डिंग बेबी का डेवलपमेंट उतना नहीं हो पाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है क्लिनिकल फीचर्स। तो इसमें कुछ क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या symptoms हैं मेनली देखेंगे। तो इसमें है वार्निंग साइंस, क्या क्या वार्निंग साइंस है। तो सीवियर हेडेक, अभी बताएं बीपी ज़्यादा होगा तो हेडेक हो सकता है। ब्लड विजन मतलब कि उसे देखने में प्रॉब्लम हो सकता है, उसे दो दो चीज़ें दिखाई दे सकती है, ठीक है। नोजिया वोमिटिंग है, ठीक है। डिजीनेस एंड डबल विजन्स, मतलब दो चीज़ें दिखाई देना, एक्सेसिव स्वेलिंग हो सकता है पैर में और हाथ में, जैसे कि इडीमा भी कहते हैं, ठीक है। फिर डिक्रीज फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन, जो यूरिन का फ्रीक्वेंसी होगा वो कम हो जाएगा, मेनली ओलिग्यूरिया को इंडिकेट कर रहा है, और पल्स होगा जो इंक्रीज रहेगा, ठीक है। तो ये सब है आपका अलार्मिंग साइंस। फिर इसमें है माइल्ड symptoms, कुछ symptoms है जो माइल्ड हैं, जैसे कि slight swelling over the ankle, ankle के पास में क्या रहेगी, स्लाइट स्वेलिंग, स्लाइट स्वेलिंग रहेगी, ठीक है। और स्वेलिंग जो है वो कहाँ तक पहुँच सकती है, फेस में भी आ सकती है, एब्डोमिनल वॉल्स में, वल्वा में और पूरे बॉडी में भी स्वेलिंग आ सकती है। ये सब माइल्ड symptoms है, ठीक है। फिर साइंस, इसका साइंस क्या है, क्या है हो सकता है, तो एबनॉर्मल वेट गेन हो सकता है, ठीक है। रेज्ड बीपी तो हाई रहेगी ही, इडीमा है, और पल्मोनरी इडीमा, इडीमा के बाद में वो आपका पल्मो, पल्मोनरी में भी, मतलब कि लंग्स में भी जो इडीमा हो सकता है, ठीक है। अलार्मिंग symptoms इसमें कुछ है जो कि हमें अलार्मिंग symptoms ये करता है कि ये जो है कंडीशन को और भी ज़्यादा इन्हांस कर रहा है। तो इसमें है हेडक, ठीक है, डिमिनिश्ड यूरिन आउटपुट कम हो सकता है, डिस्टर्ब स्लीप हो सकता है, एपिगैस्ट्रिक पेन हो सकता है, आई symptoms हो सकता है और ब्लरिंग विजन हो सकता है, ठीक है। तो ये सब है अलार्मिंग symptoms. अगर ये इसमें अलार्मिंग symptoms में एक भी symptoms दिखाई दे तो वे हमें हॉस्पिटल के पास में तुरंत जाना चाहिए, ठीक है। जैसे कि इन्वेस्टिगेशंस इसमें है, तो इन्वेस्टिगेशन में आ सकता है कि यूरिन में आपको प्रोटीन यूरिया दिखाई दे, ठीक है। ब्लड वैल्यूज़ भी इसमें आपको दिखा दे सकता है एबनॉर्मलिटीज़, जैसे हीमोग्लोबिन कम हो सकता है, ठीक है। और इसमें वाट यूरिन में क्या हो सकता है, प्रोटीन आ सकता है, ठीक है। मेनली ये सब जो है वो अलार्मिंग symptoms में शो करता है। फिर है कॉम्प्लिकेशंस, इसका है कि कॉम्प्लिकेशन क्या हो सकता है, इमीडिएट मतलब कि जो तुरंत होता है, तो इसमें भी मदर के लिए हो सकता है, फीटल के लिए हो सकता है। तो फीटल कॉम्प्लिकेशंस में ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्या क्या हो सकता है, तो इक्लेम्सिया हो सकता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, मीन्स सीजर भी डेवलपमेंट हो सकता है, आ, मतलब कि थ्री symptoms को छोड़कर जो बता चुके हैं पहले भी, हाई बीपी, प्रोटीन्यूरिया और इडीमा प्लस सीजर्स, तो इसको इक्लेम्सिया कहेंगे। तो प्रेगनेंसी के समय में ये कंडीशन डेवलप हो सकती है। फिर accidental haemorrhage, haemorrhage means bleeding हो सकता है, तो अचानक से ब्लीडिंग आ सकती है, ठीक है, प्रेगनेंसी के दौरान, या तो इसको एपीएच भी कर सकते हैं कि एंटीपार्टम पीरियड में ब्लीडिंग आ रही है, तो ओलिग्यूरिया और एन्यूरिया भी डिस्कस कर चुके हैं। प्री टर्म लेबर में से लेबर जो है वो मतलब कि जेस्टेशन कंप्लीट होने से पहले ही मतलब कि लेबर हो जाए, ठीक है, लेबर पेन आने लगे और डिलीवरी हो जाए। हेल्प सिंड्रोम भी बता चुके हैं। तो ये सब ड्यूरिंग प्रेगनेंसी ये सब कॉम्प्लिकेशंस हो सकती है। नेक्स्ट है इसमें डिमिनिश विजन, तो ब्लड विजन अगर हाई बीपी ज़्यादा रहेगी तो वो भी हो सकता है। इवन ब्लाइंडनेस, कभी ब्लाइंडनेस भी हो सकता है, अंधापन भी आ सकता है। सेरिब्रल हेमरेज, सेरिब्रल हेमरेज में क्या हो सकता है कि ब्लीडिंग विद इन the brain, ठीक है, तो ये भी हो सकती है। एक्यूट रिस्पायरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, ठीक है, तो रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम भी कभी क्रिएट हो सकती है कॉम्प्लिकेशंस में।
इसके बाद है ड्यूरिंग लेबर। लेबर के समय में क्या क्या हो सकता है, तो इक्लेम्सिया भी हो सकता है, पोस्टपार्टम हेमरेज भी हो सकता है। पोस्टपार्टम हेमरेज को ही पीपीएच भी कहते हैं और इसमें एक्सेसिव ब्लीडिंग होने लगती है डिलीवरी के तुरंत बाद, ठीक है। तो ये भी बहुत फेटल भी हो, कंडीशन होता है। नेक्स्ट है ड्यूरिंग प्यूपेरियम। प्यूपेरियम के समय में इक्लेम्सिया हो सकता है, शॉक भी और सेप्सिस भी, ठीक है। तो सेप्सिस मीन्स मेनली होता है जो लाइफ, जो थ्रेटनिंग इन्फेक्शन होता है, ठीक है। तो सेप्सिस पूरा बॉडी में इतना ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है जिसके कारण वो डेथ भी हो सकता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे फीटल कॉम्प्लिकेशंस। कुछ फीट बच्चे में क्या क्या कॉम्प्लिकेशंस होता है, तो वो मेनली है इंट्रायूट्राइन डेथ, मतलब कि यूट्रस में ही बच्चे की मौत हो जाना, ठीक है। एस्फाइशिया मीन्स क्या होता है, डिक्रीज ओ टू लेवल, ऑक्सीजन जो लेवल होता है वो डिक्रीज हो जाता है हमारे टिश्यूज़ में, मेनली ड्यू टू क्या, रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम्स के कारण, ठीक है, उसे एस्फाइसिया कहते हैं। फिर pre maturity, pre mature baby develop हो सकता है, मतलब कि बहुत ही कम वेट का हो सकता है, लेस देन 2.5 के जी वेट का हो सकता है। और वो मतलब कि मेनली क्या होता है, कम अगर मंथ में जेस्टेशन पूरा ना होने के पहले ही अगर बेबी का डिलीवरी हो जाए तो वो प्री मैच्योर ही होता है कॉमनली। फिर I U G R, intrauterine growth retardation भी हो सकता है, ठीक है। फिर इसमें आप देखेंगे कुछ remote complications. Remote complications means होता है कि कुछ कॉम्प्लिकेशंस जो बाद तक रह जाए, जैसे कि रेसिडुअल हाइपरटेंशन मीन्स एक बार अगर हाइपरटेंशन इंक्रीज करे तो हो सकता है कि वो प्रेगनेंसी के बाद में भी जो बीपी है वो इंक्रीज ही रहे, ठीक है। Recurrent pre eclampsia means eclampsia, recurrent means तुरंत pre-eclampsia जैसे ठीक हो गया है उसके बाद में फिर से इक्लेम्सिया आ जाना, उसके symptoms हो करने लगना। क्रॉनिक रीनल डिजीज़ भी हो सकता है, ठीक है, मतलब कि किडनी का प्रॉब्लम्स भी हो सकता है और अब्रप्सियो प्लासेंटा भी हो सकता है। अब्रप्सियो प्लासेंटा मीन्स होता है कि premature separation of the placenta, ठीक है। तो प्लासेंटा का जो सेपरेशन होना चाहिए डिलीवरी के समय वो पहले ही थोड़ा हो जाना, ठीक है। मैनेजमेंट इसमें डिपेंड्स करता है, ठीक है। तो मैनेजमेंट जो है उसको मेनली साइन, मेनली इसका जो है हॉस्पिटल मैनेजमेंट भी कर सकते हैं और कुछ इसका घर पे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मैनेजमेंट में इसका ऑब्जेक्टिव्स क्या है, तो टू स्टेबलाइज द हाइपरटेंशन और to prevent pre severe pre eclampsia. तो हाइपरटेंशन को पहले स्टेबलाइज करना मतलब नॉर्मल करना है और pre-eclampsia के कंडीशन को प्रिवेंट भी करना है, जैसे सीवियर pre-eclampsia को, ठीक है। कॉम्प्लिकेशंस को इसको प्रिवेंट करना है और इक्लेम्सिया को प्रिवेंट करना है, साथ में हेल्दी बेबी का डिलीवरी हो जाए और सही समय पे बेबी का डिलीवरी हो जाए, साथ में मदर का हेल्थ प्यूपेरियम के समय में क्या रहे, नॉर्मल रहे, ठीक है, पहले जैसे प्यूपेरियम के समय में वो हो जाए। नेक्स्ट है हॉस्पिटल मैनेजमेंट में क्या करना है, सबसे पहले कि रेस्ट प्रोवाइड करना है, ठीक है। रेस्ट प्रॉपर अगर रेस्ट करेगी तो क्या होगा, एडिमा थोड़ा और बीपी थोड़ा सा कमता है, ठीक है। डाइट, प्रॉपर डाइट देना है मदर को और साथ में मेडिसिन, मेडिसिन में डायूरेटिक्स जो होता है मेनली इडीमा के लिए दिया जाता है। जो सूजन आ जाती है तो वो क्या करता है, जो एक्सेसिव वाटर हो जाता है बॉडी में वो रिमूव करता है डायूरेटिक्स, ठीक है। एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स के लिए दिया जाता है, मेनली बीपी के लिए दिया जाता है। तो इसमें जो एग्जांपल है लेबेटालॉल है, हाइड्रेलाजीन है, निफिडिपिन है, नाइट्रोग्लिसरीन है और सोडियम नाइट्रोप्रुसाइड्स है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स है हाइपरटेंसिव ड्रग्स का, ठीक है। तो मैनेजमेंट ड्यूरिंग लेबर भी देख सकते हैं। तो लेबर के समय में मेनली क्या करना है कि जो भी पार्टोग्राफ मेंटेन करना है, तो पार्टोग्राफ जो भी होता है उसमें सारा रिकॉर्डिंग मदर का और फीटल का वेलबींग का रिकॉर्डिंग उसमें होता है, तो उससे सारा कंडीशन पता चलता है, ठीक, कि मदर का कंडीशन कैसा है, ठीक है। नेक्स्ट है एब्डोमिनल एंड वेजाइनल एग्जामिनेशन, ठीक है, रेगुलर इंटरवल पर होते रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है बेड रेस्ट, बेड रेस्ट तो मस्ट है, ठीक है, अगर घर में भी है, ठीक है, आ, मतलब कि एंटी पार्टम एंटीनेटल पीरियड में भी अगर इसको पता चल जाए प्री एक्लेम्पसिया है तो घर में भी बेड रेस्ट करना ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेज लेबर में इसको बेड रेस्ट प्रोवाइड करना चाहिए। फिर है cut short the second stage of labour, तो लेबर सेकंड स्टेज का लेबर जितना उसको जल्दी हम लोग क्या करें, डिलीवरी करवा दे बेबी को, ये मतलब कि फोकस रखना चाहिए, ठीक है। प्रोफाइलेक्टिक फोर्सेप से भी अगर पॉसिबल हो तो वो भी करवा सकते हैं। फिर है लास्ट पॉइंट इसमें कि Methergine is contraindicated in third stage, मतलब कि प्लासेंटा डिलीवरी के समय में मेथार्जिन जो ड्रग्स है वो मेनली क्या होता है, कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है। तो thank you. At end, at if this video is helpful to you, like, share, subscribe my channel. Thanks for watching.